आज थोड़ा टेंशन वाला महौल है बताओ क्यों कि आज से हमारी एक्साम शुरू होगी है चलो शुरू करते हैं आज हम लोग बैठे हैं अलग क्लास्रूम हैं और वहाँ बहुत ही बढ़िया क्लास्रूम था दिख भाई एकदम सीनी महौल जैसी सीट्स थी भड़ी उडन की थी पर थी बहुत बढ़िया कुछ नया बैठने का मिला इसी बात में हम खुश हो जाते हैं तो ठीक ठाक गया फिर हम चले गए लंच करने के लिए लंच में आज डाल चावल और आलू की सबजी खाके हमने किया था और साथ में ठोकला भी था तो वो भी खा लिया हम गजराती हो ठोकला नका ऐसा हो सकता है फिर हम लोग चले गए बाहर की और वहाँ जाके मैंने पता है क्या देखा कुछ नहीं क्योंकि गास फूसी थी और फिर मैं चला गया एक पेपर लेने क्योंकि एक पेपर लेने के लिए मुझे बहुत लंबा चका काटना होता है वह लेकर फिर मैं वापस होस्टल पर आ गया वहाँ जाके आद पढ़ाई करना शुरू कर जाए क्योंकि अब एक्जाम स्टार्ट हो चुकी है तो सीडी पेपर बैटकर आराम से पढ़ाई करने का मज़ाई कुछ प्लाब है फिर हम लोग बस से बैट गए और चले गए डिनर के लिए उससे पहले हमने एक प्यारा से कुट्टे से मुलागात हो गई कितना प्यारा यू लोगी था फिर रात को आगए और होस्टिल कितनी बड़ा लग रही ये रात को अर फिर थोड़ी सी वाकिइंग कर लेते हैं कि क्वैश शेहत भी तो ठीक करनी है और चलना दिनर करने के बाद चलना चाहिए शेहत के लिए अच्छा होता है आप सब भी चला करो और फिर आखिर में गेम खेल कर अपना दिन ही से माउप दोता है